Hello everyone, welcome back to the Rana Academy. तो जैसे आप जानते हैं बेटा कि हमने CLASS 10 ICSE CHEMISTRY का चैप्टर नंबर 3 स्टार्ट कर लिया है, जिसका नाम है एसिड बेस एंड सॉल्ट। एंड उसके फर्स्ट लेक्चर के अंदर जो मैंने वीडियो आपकी अपलोड करी थी, आ, उसके अंदर हमने स्टडी किया था बेटा उसके इंट्रोडक्शन के बारे में कि बेसिकली इस चैप्टर के अंदर हमने पढ़ना क्या है, राइट। आज के लेक्चर के अंदर हम स्टार्ट करने वाले हैं इसका सबसे पहला और important topic, that is acid. और हाँ, ऊपर जितने भी चैनल और जो पेजेस दिए गए हैं उनके जो लिंक्स है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। सो देखिए बेटा, जैसे हमने आज बात करी थी कि आज का जो पहला टॉपिक हमने आज डिस्कस करना है उसका नाम है Acids. देखिए एक ही बात आपको मैं पहले बता देता हूँ बेटा, बहुत इजी सा कॉन्सेप्ट है, कोई इतना टाइम नहीं लगेगा इसको कंप्लीट करने में। देखिए बेटा, जो वर्ड एसिड है ना, बेसिकली वो कहाँ से आया है? वो एक लैटिन वर्ड से आया है जिसका नाम है एसिडस। सो एसिडस का बेसिकली मतलब होता है सोर, मतलब खट्टा, ठीक है। एंड uh, एक बात आप समझ लीजिए बेटा, कभी कभार आपका जो फूड है ना, अगर उसमें खट्टापन है, जैसे कि अगर मैं, जैसे अंगूर कभी खट्टे होते हैं, राइट। सो अंगूर है अगर वो खट्टे हैं, या अगर मैं बात करूं आपका ऑरेंजेस की बात करता हूँ, ठीक है, तो कई फूड ऐसे होते हैं बेटा उनमें खट्टापन जो आता है वो इसी एसिड के प्रेजेंस की वजह से हमें मिलता है, ठीक है। अब मैं आपको बता देता हूँ बेटा कि जो हमारा एसिड होता है ना, एक ऑर्गेनिक भी होता है, इनऑर्गेनिक भी होता है, मतलब कुछ नेचुरल अकरिंग Acids भी होते हैं। तो पहले मैं आपको उसके बारे में थोड़ा सा नॉलेज दे देता हूँ, उसके बाद हम उसके आगे स्टडी करते हैं, ठीक है। तो बेटा ये हमारे ना कुछ नेचुरल अकरिंग Acids हैं और ये वो Acids हैं जो हमें नेचर प्रोवाइड करती है, ठीक है। इसको हम खुद नहीं मतलब क्रिएट करते या बनाते। जैसे कि विनेगर है, वो क्या है, एक तरह से एसिटिक एसिड है आपका बेटा। कोई भी सिट्रस फ्रूट है, जैसे ऑरेंज हो गया, लेमन हो गया, उनके अंदर सिट्रिक एसिड होता है। एक बात बेटा आप अच्छी तरह जान लीजिए, ये जो टेबल आपको यहाँ पे दिया गया है ना, आपको ये अच्छे से याद रखना पड़ेगा। उसका रीजन ये है कि आपको कोई भी क्वेश्चन इसमें से बन के आ सकता है कि what is the name of the acid corresponding to vinegar, तो आप बोलेंगे एसिटिक एसिड। अगर मैं बोलूँगा गैस्ट्रिक जूस है, तो हमारे पेट के अंदर ना हमारे फूड को डाइजेस्ट करने के लिए ना डाइल्यूट फॉर्म के अंदर हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है और इसी वजह से हमारा जो फूड है वो आसानी से डाइजेस्ट हो पाता है। कभी कभार ना हमारे पेट के अंदर ये जो एसिड है ज़्यादा होने की वजह से हम, याद है आपको कभी कभी आप क्या करते हो कि एंटा एसिड पीते हो, जिसे मिल्क ऑफ मैग्नीशिया बेसिकली कहते हैं। वो एक्चुअली क्या होता है कि जब पेट में बहुत एसिडिटी बढ़ जाती है ना, तो एंटा एसिड जो होता है, इनो होता है, वो क्या है, वो जस्ट एक बेस ही है। तो जैसे हम उसको पीते हैं वो उसको न्यूट्रलाइज कर देता है, जिसकी वजह से हमारा जो एसिडिटी होती है वो कम हो जाती है, ठीक है। कभी आपने चीज, एक चीज नोटिस की है कि कभी कोई चींटी काट ले या कोई मधुमक्खी काट ले, जो बी काट लेता है, तो वहां पर ना एक तो निशान भी बन जाता है, वहां पे खुजली बहुत होती है, राइट। क्यों? क्योंकि जैसे वो स्टिंग करता है ना, वो अपने में से फॉर्मिक एसिड हमारे शरीर के अंदर डाल देता है, वो उस पॉइंट में डाल देता है, जिसकी वजह से हमें ईचिंग होने लग जाती है।
दही का खट्टा होना लैक्टिक एसिड की वजह से होता है, एप्पल्स के अंदर मैलिक एसिड होता है, टोमेटोज के अंदर ऑक्सैलिक एसिड होता है, ठीक है, यूरिन के अंदर हमारे पास यूरिक एसिड होता है। तो बेसिकली बेटा जी ये आपने सिंपली आपने देखो एक दो बार अच्छे से रीड करेंगे आपको वैसे ही याद हो जाएगा, कोई ज्यादा इंपॉर्टेंट मतलब इतना मुश्किल नहीं है याद करना। क्लियर हो गया? चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। तो बेटा इस एसिड की सबसे बड़ी खास बात क्या है बेटा, एक बात आपको बता दूं, जब हम एसिड को डिफाइन करते हैं तो हम साफ-साफ एक बात बोलते हैं, कहते हैं एसिड बेसिकली उन कंपाउंड्स को कहा जाता है जिसके अंदर एक या एक से ज्यादा हाइड्रोजन एटम प्रेजेंट हो। देखिए बेटा मैं आपको एक बात और बताऊं, चलिए ये बात तो सच है कि किसी भी एसिड, कोई भी एसिड जो है, कोई भी कंपाउंड को मैं एसिड तभी कह सकता हूं अगर उसके अंदर एक या एक से ज्यादा हाइड्रोजन एटम है। लेकिन ज्यादा इंपॉर्टेंट बात यह है कि जब मैं उसको पानी में डिसॉल्व करूं तो वो हाइड्रोनियम आयन को प्रोड्यूस करे, बस ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मतलब क्या है, मैं मतलब समझा देता हूँ। देखिए बेटा मैं आपको बड़ा सिंपल सा एग्जांपल दूंगा, don't worry. ये मैंने पिछले क्लास में भी आपको एग्जांपल दिया था इसका कि जैसे कि मेरे पास HCl है, ठीक है, अब इसको मैं एसिड कहूंगा, बिल्कुल कहूंगा क्योंकि इसमें हाइड्रोजन एटम है। लेकिन अगर मैं पानी में ऐड करूं, सपोज मैंने उसको क्या किया, पानी में ऐड किया, जैसे ये मेरा H2O हो गया, ठीक है, पानी में ऐड किया, और पानी में ऐड करने के बाद अगर ये मेरे आयंस में टूटे ना अगर, तो मैं फिर इसको एसिड थोड़ा ना मानूंगा बेटा, that will be, अगर मैं बोलूंगा ये बहुत ही वीक एसिड कहूंगा इनको मैं, ठीक है ना। अगर ये मतलब कुछ अगर आपके आयनाइज हो गए, कुछ आपके आयनाइज अगर नहीं होते हैं, अगर कोई कंपाउंड आपको ऐसे मिलता है तो उस कंडीशन में बेटा मैं कहूंगा वो वीक एसिड है। लेकिन अगर कोई ऐसा कंपाउंड है जिसको पानी में डिसॉल्व किया और पानी में डिसॉल्व करते भी उसके जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं वो सारे के सारे आयनाइज हो गए, एकदम से टूट कर एच पॉजिटिव आयन बन गए, तो वो बेटा आपका बहुत ही स्ट्रॉन्ग एसिड कहा जाता है, ठीक है। ये बात सच है, जब पानी में उसको हम मिलाएं तो वो बनना चाहिए बेटा H positive और साथ में बेटा आपका Cl negative बनेगा। एक्चुअली क्या होता है बेटा कि जब ये H positive आपका कंबाइन होता है ना मेरे पानी के साथ, किसके साथ, पानी के साथ, तो एज ए रिजल्ट वो मेरे को देता है हाइड्रोनियम आयन, जो बेटा किसी भी एसिडिक कंपाउंड की एसिडिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। अगर याद हो मैंने अच्छे से बेटा इसके बारे में आपको समझाया था ये क्या चीज होती है। और इसमें पॉजिटिव, अच्छा पॉजिटिव बाहर की तरफ रखूंगा, नोट अंदर की तरफ, एच थ्री ओ है आपका। आ, मैंने आपको बेटा इसके बारे में भी बहुत डिटेल में समझाया था कि ये कैसे बनता है। अगर आपको याद हो मैं थोड़ा सा आपको आइडिया दे सकता हूँ इसका कि मेरे पास हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन है, ऊपर ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन के बेटा दो लोन पेयर्स होते हैं हमारे पास, ठीक है, दो लोन पेयर्स होते हैं, ठीक है। और ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होने के चलते ये स्लाइटली पॉजिटिव, ये स्लाइटली नेगेटिव, ये हमने बहुत कुछ पढ़ा हुआ बेटा, है ना। तो मैंने कहा था कि जब एक एच पॉजिटिव आयन इसके पास आता है तो ऑक्सीजन क्या करता है कि ऑलरेडी इसके दो कंपाउंड्स तो होते ही हैं, बट वो अपने दो लोन पेयर ना एक्चुअली इस हाइड्रोजन के साथ शेयर कर लेता है, जिससे बनता है कोऑर्डिनेट बॉन्ड। और क्योंकि एक H पॉजिटिव आयन ऐड हुआ है एक न्यूट्रल कंपाउंड के अंदर, तो ऑटोमेटिकली बेटा इसके अंदर H पॉजिटिव चार्ज तो आएगा ही आएगा ना, ठीक है। बाकी इसको अच्छे तरीके से समझने का तरीका तो देखो यही है कि ऑक्सीजन, मतलब ये जो चीज़ है पहले न्यूट्रल था, ठीक है, ये क्या है पूरा कंपाउंड आपका न्यूट्रल है, लेकिन हाइड्रोजन पास आने की वजह से ऑक्सीजन अपने दो इलेक्ट्रॉन्स उल्टा उसको प्रोवाइड कर देता है, तो इसमें डेफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आ जाता है, जिसकी वजह से आप कह सकते हो कि इसमें H पॉजिटिव, मतलब सॉरी इसमें पॉजिटिव जो है वो आयन बन जाता है आपका, ये पॉजिटिवली चार्ज्ड आयन बन जाता है, ठीक है। तो ये बातें बेटा हम ऑलरेडी बहुत डिटेल में अच्छे से स्टडी कर चुके हैं, तो हम ज़्यादा नहीं इस पर टाइम वेस्ट करेंगे, ठीक है। तो मेन बात क्या है, मेन बात ये है कि हर एसिड के अंदर हाइड्रोजन का होना बहुत ही जरूरी होता है। ऐसे कई सारी एग्जांपल्स है बेटा जो आप देख और समझ सकते हैं। जैसे कि अगर मान लीजिए मेरे पास H two S O four है, what you mean by H two S O four, ये बेटा आपका सल्फ्यूरिक एसिड है, सल्फ्यूरिक एसिड है बेटा आपका, ठीक है। तो जब हम इसको पानी के साथ बेटा कांटेक्ट में लेके आते हैं, पानी में डिसॉल्व करते हैं, जैसे एच टू ओ मैंने कर दिया, ऐसे कंडीशन के अंदर हमारे पास एच थ्री ओ, ठीक है, पॉजिटिव, लेकिन यहाँ पे दो बनते हैं। आप बोलेंगे सर दो क्यों बने? बेटा यहाँ पे दो हाइड्रोजन है। और एक बात आपको बता दूं, ये कोई जरूरी नहीं है कि जितने हाइड्रोजन होते हैं वो उतने ही ज्यादा हाइड्रोनियम आयंस आपके बनाएंगे, ये जरूरी नहीं होता, डिपेंड करता है एसिड टू एसिड। मैं एग्जांपल दे सकता हूँ आपको, C S three C O O H बेटा, ठीक है, ये एसिटिक एसिड है। अब अगर मैं उसको पानी में ऐड करूँ ना बेटा, पानी में ऐड करूँ, एक बात बताओ, अगर आप ध्यान से देखो तो इसमें तीन ये हाइड्रोजन, एक ये हाइड्रोजन, तो चार हाइड्रोजन दिखते हैं। तो लोगों को ये लगता है भाई कि इसके अंदर ना चार हाइड्रोनियम आयन बनेंगे, बिल्कुल नहीं बनने वाले। इसके बनता है सिर्फ एक ही hydronium ion, that's it, only one. और साथ में बनता है बेटा आपके पास C S three C O O negative ion. So what I, I want to say that कि जरूरी नहीं होता कि जितने हाइड्रोजन हो उतने ही हाइड्रोनियम आयन बनेंगे, डिपेंड करता है एसिड टू एसिड। ये ऑफ कोर्स वीक एसिड है, ये स्ट्रॉन्ग एसिड है, क्योंकि अपने जितने भी हाइड्रोजन है ये सबको बेटा आयनाइज करने में, मतलब हाइड्रोनियम आयन बनाने में हेल्प कर रहा है। बट इसमें जितने भी हाइड्रोजन है, क्योंकि सारे के सारे हाइड्रोनियम आयन में हेल्प नहीं कर रहे, तो ऑब्वियस है ये वीक एसिड है और ये आपका स्ट्रॉन्ग एसिड है। तो इस तरह से बेटा बहुत मैटर करती है बातें, ठीक है। फिर बेटा मेरे पास आता है एच एन ओ थ्री, ठीक है, इस नाइट्रिक एसिड। क्या है? नाइट्रिक एसिड बेटा आपका। तो अगर ये नाइट्रिक एसिड है तो ऑब्वियस है बेटा सेम वही बातें हैं, इसमें एक हाइड्रोजन है ना बेटा, आपको दिख ही रहा है ना, there is only one hydrogen. इसी वजह से बेटा यहाँ पर बनता है H three O positive plus N O three नेगेटिव। अच्छा मैंने यहाँ पे नहीं बनाया ना, तो एस ओ फोर नेगेटिव, ठीक है। हाँ ए, एक बात और, ये जो सल्फेट आयन है बेटा टू नेगेटिव होता है, two negative, this is two negative, ठीक है, ये ठीक है, ये माइनस वन होता है आपका, ठीक है, चल जाएगा, ये प्लस वन है माइनस वन है, ठीक है। इसके अलावा एसिटिक एसिड का तो मैं ऑलरेडी आपको बता ही चुका हूँ, आई होप आपको ये सब अच्छी तरह समझ में आ गया होगा, ठीक है ना, गुड। सो फाइनली बेटा अब ना मैं दो तीन बातें फिर से रिकैप्टुलेट करने के लिए ये बहुत बढ़िया आपको दिया हुआ है। कहता है कि the hydrated hydrogen ion that exist in the solution of acid is called the hydronium ion. मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ यार कि एच पॉजिटिव आयन है, पानी में मिलेगा, हाइड्रोनियम आयन आपका क्रिएट होगा, लेकिन अपनी सिंप्लिसिटी के लिए ना हम हाइड्रोनियम आयन मतलब H three O positive ion लिखने के बजाय हम एच पॉजिटिव आयन लिखना ही बेहतर समझते हैं, ठीक है, कि एच पॉजिटिव लिख दो, बात एक ही है, कोई हम ज़्यादा डिफरेंस नहीं समझते। और एक ना बहुत इंपॉर्टेंट नोट भी आपको बता देता हूँ। नोट बेटा आपका ये है कि हम ना एच थ्री ओ पॉजिटिव को हम चाहें तो ओ एच थ्री पॉजिटिव भी लिख सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि आप भी अच्छी तरह जानते हो कि किसी भी पर्टिकुलर हाइड्रोनियम आयन के अंदर अगर उसका जो पॉजिटिव आयन है, जो पॉजिटिव चार्ज है, वो इसलिए आता है क्योंकि देखो पानी वैसे तो न्यूट्रल है, बट अगर आप उसके अंदर एक पॉजिटिव आयन को जोड़ेंगे तो ऑटोमेटिकली बेटा इसका पूरा चार्ज आपका पॉजिटिव ही आ जाएगा ना, तो इस वजह से बाकी डिटेल में आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ठीक है। तो ये बात याद रखना कि अगर आप चाहें तो एच थ्री ओ पॉजिटिव को ओ एच थ्री पॉजिटिव भी लिख सकते हो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन ज्यादा सिंप्लिसिटी ये कि एच पॉजिटिव लिखो, दैट्स इट. आई थिंक उससे आपकी ज्यादा क्लैरिटी हो जाएगी। आई होप ये जो एसिड है बेटा, इसका नेचर, ये बेसिकली क्या होता है, ये सब समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो आज के लेक्चर के अंदर बेटा हमने एसिड के बारे में स्टडी किया, हमने ये जाना कि अगर किसी एसिड की अगर मैं बात कर रहा हूँ तो एसिड के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि उसके अंदर हाइड्रोजन का प्रेजेंट होना, बट जितने हाइड्रोजन है क्या उतना वो हाईली स्ट्रॉन्ग एसिड नेचर का होगा, तो ऐसा जरूरी नहीं है, क्योंकि ये बात भी डिपेंड करती है कि हाइड्रोजन ही नहीं, आयनाइजेबल हाइड्रोजन होना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आयनाइजेबल हाइड्रोजन मतलब जैसे मैंने आपको एसिटिक एसिड का एग्जांपल दिया था, एसिटिक एसिड के अंदर चार हाइड्रोजन होने के बावजूद भी वो सिर्फ एक ही हाइड्रोजन दे पाता है और आयनाइज कर, कर पाता है, लेकिन जो बाकी के जैसे कि S two S O four था उसके अंदर बेटा वो दो हाइड्रोजन दे पाता था, that become more acidic in nature, ठीक है। तो ये सब बातें हमने इसमें स्टडी करी थी। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो please like it, share it and subscribe it. आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू सो मच।